नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
हेलो क्लास, चलिए अब हम प्रसरण और मानक विचलन का एग्जाम्पल कर लेते हैं, उदाहरण कर लेते हैं, जिससे कि चीजें और अच्छे से समझ में आ जाएं। अब देखिए आपके पास यह 10 प्रेक्षण दिए गए हैं, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24। तो हम सबसे पहले ज्यादातर सांख्यिकी में क्या करते हैं, टेबल बना लेते हैं। तो चलिए बना लेते हैं हम टेबल। तो हमने यहाँ पर जितने भी प्रेक्षण थे वह सारे लाइन से लिख दिए हैं, जिसे हम क्या कहेंगे, एक्स आई कहते हैं। अब हम सबसे पहले इसकी बारंबारता निकालेंगे। तो हम इसकी बारंबारता जो निकालेंगे वो इस लघु विधि द्वारा निकालेंगे, यानी कि एक्स वाई बराबर A plus summation F I into D I, I बराबर एक से लेकर एन तक बटे एन गुणा एच। अब आप कह रहे होंगे हम माध्य इससे क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि देखिए यहां पर आपको एच एक सार्व गुणनखंड दिख रहा होगा दो, है ना। ऐसा लग रहा है कि सारे के सारे दो से भाग दे दिए जाएंगे, तो यहाँ सार्व गुणनखंड पता लग रहा है एच, तो क्यों ना हम इस विधि का उपयोग कर लें, क्योंकि यह थोड़ी शॉर्ट पड़ती है। अब आप यहाँ कहेंगे हमें एफ आई के बारे में तो पता ही नहीं है, जो कि क्या होती है, बारंबारता। तो मैंने आपको बताया है जब आपको कोई भी ऐसे ही डाटा दे दिया जाए, प्रेक्षण दे दिया जाए, तो उन सब की हम बारंबारता एक मान लेते हैं। तो अब आप यहां से सबसे पहले क्या करेंगे, कल्पित माध्य निकालेंगे, क्योंकि ए क्या होता है, ए होता है कल्पित माध्य। तो यहां पर हम कल्पित माध्य यानी कि बीच वाला मान लेते हैं। तो यहां जो हम कल्पित माध्य मानेंगे तो यहां दस संख्याएं हैं, तो इसका बीच वाला जो होगा यहां दो मिलेंगी, चौदह और सोलह। तो हम यहाँ चौदह को कल्पित माध्य मान लेते हैं, क्योंकि यहाँ सिर्फ कल्पना करनी है किसी माध्य की। तो हमने ए बराबर क्या मान लिया, चौदह मान लिया। तो हम किसका, और आपको पता है सबसे पहले इसके लिए हम डी आई कैलकुलेट करेंगे। तो डी आई का फॉर्मूला क्या होता है, x माइनस ए बटे एच होता है। तो di बराबर x माइनस ए बटे एच का प्रयोग कर लेते हैं हम। पहले हम di निकाल लेते हैं। तो आपके पास a बराबर चौदह और h बराबर दो है। तो जब आप इसका प्रयोग इसमें करेंगे, यानी कि हर एक xi के लिए जब आप di निकालेंगे, यहाँ पर x माइनस ए की जगह xi माइनस ए होता है, क्योंकि di बराबर xi माइनस ए बटे एच, तो सबके लिए निकालेंगे। तो जब आप इन सब की गणना करेंगे तो आपके लिए पास आएगा, यह सारे di आ गए, माइनस चार, माइनस तीन, यानी कि xi यानी कि x1 बराबर छह के लिए माइनस चार, ऐसे x2 बराबर एट के लिए माइनस दो, तो ऐसे ही करके हमने सारे di निकाल लिए। अब आप यहां से एक्स बार की गणना कर सकते हैं। तो एक्स बार ए बराबर क्या लिया है आपने, चौदह, है ना, प्लस, अब देखिए सबकी बारंबारता तो क्या है, एक है, यानी कि खाली समेशन di लिख सकते हैं आई बराबर एक से। अब चूंकि यहाँ दस है, बटे में एन बराबर भी दस है, गुणा दो। अब समेशन di करना है, यानी कि इन सबको हम जोड़ लेते हैं। तो अब हम इनको जोड़ेंगे तो हमें पांच मिल जाएगा। तो इसका यहां प्रयोग करेंगे समेशन di बराबर पांच का, तो आपको माध्य मिल जाएगा पंद्रह, है ना। तो यहां से आपको माध्य मिल गया पंद्रह। अब आप जो है किसी दूसरी विधि का प्रयोग करके भी इसका माध्य निकाल सकते हैं। कैसे? आपके पास सारा डाटा दिया है, इन सबको आप जोड़िए और दस से भाग दे दीजिए, तब भी आपका माध्य पंद्रह ही आएगा, क्योंकि आपको माध्य निकालने के बहुत सारे तरीके पता हैं। लेकिन हमने यहाँ di वाला तरीका क्यों निकाला, क्यों लगाया? क्योंकि यहाँ पर h हमें एक सार्वगुणनखंड दिख रहा था। अब हमारा अगला स्टेप क्या होगा, xi माइनस एक्स बार, यानी कि माध्य से विचलन, है ना, क्योंकि आपको प्रसरण का सूत्र मालूम है ना, क्या, समेशन एक बटे एन, बताइए, x i minus x bar का होल स्क्वायर। यहाँ जो समेशन है आई बराबर एक से एन तक जाता है, तो इसका मतलब हमें विचलन निकालना है एक्स बार से, तो हम इन सभी विचलनों की गणना कर लेते हैं। अब आपके पास एक्स बार क्या है, पंद्रह है और सारे एक्स आई दिए गए हैं, तो चलिए कर लेते हैं गणना। तो आपके पास यह सारे x i minus x bar हमने लिख लिए हैं, इनकी गणना करके भी आप खुद देख सकते हैं, सारे चेक कर लीजिए। इसके बाद अगला स्टेप हमारा क्या होगा, x i minus x bar का होल स्क्वायर, क्योंकि यहाँ हमें वर्ग की जरूरत पड़ेगी। तो चलिए अब हम इनके वर्ग भी कर लेते हैं। तो यह लीजिए, हमने इनके वर्ग भी, वर्ग भी कर दिए। अब हम इन्हें इन वर्ग को जोड़ना भी है, है ना। देखिए समेशन का इस्तेमाल किया गया है, तो इन सबको जोड़ने के बाद हमारे पास आएगा तीन सौ तीस। तो अब इसका इस्तेमाल यहाँ कर दें, यानी कि इसका मान आ गया तीन सौ तीस बटे एन क्या है, दस है, यानी कि आपके पास जो प्रसरण का मान आ गया, प्रसरण कितना आ गया, प्रसरण ही तो होता है सिग्मा स्क्वायर, वह आ गया तैतीस। प्रसरण आपके पास तैतीस आ गया, यानी कि सिग्मा स्क्वायर। अब हम सिग्मा निकालें, यानी कि अंडर रूट तैतीस कर दें, है ना, तो यह क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा मानक विचलन, है ना। अब हमने इसके मानक विचलन और प्रसरण दोनों की बात कर ली है। अंडर रूट तैतीस का मान क्या आ सकता है? 5.74। तो प्रसरण और मानक विचलन दोनों हमने निकाल दिए।